इतिहास के दबे हुए पन्नों में ऐसे भी कुछ वज्यानिकों के नाम है जो नामुम्किन को मुम्किन करने की श्रमता रखते थे जी हाँ आज हम 20 वी सदी के महान साइंटिस्ट निकोला टेसला के बारे में बात करेंगे जिनकी आविशकारों ने पूरे दुनिया की नक्षा ही बदल दी थी चैनल को सब्सक्राइब करके अपने हैटफोन्स पहन लीजिए और इस पॉटकास्ट को एंजोई कीजिए जब बात आती है इनके दुआरा बनाएगे महान आविशकारों की तब हमारे दिमाग में अल्टरनेटिंग करेंट और इंडेक्शन मोटर जैसे कई आविशकारों के खयाल आते हैं लेकिन उन्होंने अपने जीवन काल में ऐसे और भी बहुत सारे आविशकार किये थे जो दुनिया को पूरी तरे से प्रिवर्तित करके उसको और भी सौ साल आगे ले जा सकती थी लेकिन इनके ये इन्वेंशन्स हम और आप जैसे आम आद्मियों से छुपाया गया कुछ बड़े बिजनेसमेंस के दौरा ताकि उनके धंदे में कभी घाटा ना हो इतिहास के दबे हुए पन्नों में से हमें ये पता चलता है कि उन्होंने एक ऐसा छोटा एंटेना आविशकार कर लिया था जो कि घर, बिल्डिंग और इंडस्ट्री में पूरे दिन भर इलेक्रिसिटी सप्लाई कर सकता था जिसमें किसी भी तरह की कोई भी तार या फिर केबल्स की कोई जरूरती नहीं थी उनके हिसाब से हमारे धर्ती के साथ अंतरिक्ष का एक एनरजी इन्फलो कनेक्शन था और उस एनरजी से किस प्रकार से हम नौन स्टॉप इलेक्रिसिटी सप्लाई पा सकते थे वो उन्होंने डिकोट कर लिया था लेकिन अनफॉर्चनेटली जेपी मॉर्गन जैसे उस समय के जानेवाने इनसान के दोआरा ये सब बंद करने के लिए उनके उपर मेंटली प्रेशर डाला गया था ताकि उन लोगों के विद्दुत के वेपार में कभी नुकसान ना हो आप इन्फिनिटी वार मुवी में देखे होंगे एक युद के समय बचने के लिए एक तरफ से एक एनरजी शील्ड लगा दिया गया था निकोला टेसला ने भी एक ऐसा ही मेशिन बनाने के बारे में सोच लिया था जो कि एनरजी बीम या फिर कहे तो लाइट से बने शील्ड का दिवार खड़ा कर सकता था जो कि युद के समय USA को दूसरे देशों के आकरवन से बचा सकता था आपको तो पता है कि युद के समय जब एक देश के fighter planes दूसरे देश पर attack करने जाते हैं तब वो उस देश के radar system में visible हो जाते हैं लेकिन टेसला ने उस समय के युद बिमान और bomber planes के लिए एक ऐसा system developed कर लिया था जो कि उनको दूसरे देशों के radar system में आने ही नहीं देथी थी मतलब वो planes radar के करीब से गुजरने पर भी पकड़ा नहीं जाता था अभी आप शायद समझ रहे होंगे कि आखिर हर बार टेसला की इन प्रयासों पर क्यूं रोक लगाया जाता था उनके ये मशूर शब्द सिर्फ यूही मशूर नहीं थे अपने टाइम के हिसाब से वो काफी समय आगे की सोच रखते थे 1891 में उन्होंने एक हवाई जहास का नक्षा तयार किया था और उन्होंने इसका नाम दिया था स्फियर जो की 1985 के शक्तिशाल युद विमान को भी कड़ी टकर देने के काबिल था उनके दोरा आविशकार किये एक मेथट के हिसाब से एक एंटी ग्रेविटी मेशीन को भी बनाया जा सकता था जिसकी मदद से उस समय दूसरे प्लैनेट्स पर ट्रेवल किया जा सकता था लास्ट बट नॉट दालीस्ट ये भी कहा जाता है कि उन्होंने अपने लिए एक ऐसा डिवाइस बना लिया था जिससे वो दूसरे प्लैनेट्स की जीवों के साथ कम्यूनिकेट कर पाते थे जो भी इन्वेंशन्स का आइडिया उनके दिमाग में आता था वो खुद ही उनका प्रोटोटाइप बना लेते थे लगबग 1200 से भी जादा अविश्कारे उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में की थी लेकिन अन्फॉर्चुनेट्ली 7 जनवरे 1943 में एक नी यॉर्क होटेल के रूम नंबर 3327 में 86 साल के बुढ़े निकॉला टेसला की लाश मिलती है उनके मृत्तु का कारण क्या था इन्वेस्टिकेशन के बाद भी ठीक से नहीं पाया गया लेकिन ये पाया गया कि उनका सीक्रेट लॉकर टूटा हुआ था जिसमें से उनके सारे रिसर्च पिपर्स गायब थे लेकिन बाद में 2016 में FBI ने उनके करीच 216 डोकुमेंट्स को आइडिन्टिफाई किया था जिसमें टेसला के दुआरा बनाया गया डेथ रे नामक एक मेशीन का जिकर किया गया था जो कि सेकेंड वर्ल्ड वर को भी एक तरफा करने की शमता रखता था ऐसे ही नाजाने टेसला जैसे कितने लोगों की नए नए इन्वेंशन्स को बिजनेस और्गनेशन्स के दुआरा दबा दिया जाता है आप शायद कभी सुने होंगे कि कोई पानी से चलने वाला कार अविश्कर कर लेता है तो कोई हवा से चलने वाला मोटर लेकिन उसके कुछ समय बाद ही वो नियूस से अचानक काय हो जाते हैं और धीरे धीरे लोग भी इन सब के बारे में भूल ही जाते हैं अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्स्क्राइब कीजिए